तो आज हम बनाने जा रहे हैं देसी इस्टाइल में मुर्ग देसी मुर्ग देसी इस्टाइल में तो ये देखिए किस तरीके से बनाते हैं तो सबसे पहले हमने इसमें तेल डाल दिया है सरसों का आयल है और प्योर सरसों का एकदम और इसको हमने इसमें करीब 60-70 गिराम डाल तरीके से भून के उसके बाद इसको काट लिया है हमने और प्याज आधा किलो है और यह देखिए लहसन अद्रख है और लाल मिर्च है तेसपाथ है लौंग है बड़ी लाइची है छोटी लाइची है दालचीनी है और जाइफल यावित्री है तो यह सारे मसाले हैं इसको हम पीस के रख लिया है तो देखिए आप इसको हम बनाने जा रहे हैं तो तेल लगबग धीरे धीरे हमारा गरम हो रहा है तो अब यह देखिए हम तेल में इसको डालने लगे हैं प्यास सबसे पहले डाल लेंगे और इसको हाफ ड़न कर लेंगे इस तरीके से इसको हाफ डन कर लेंगे और चूले के आज पर खाना बहुत टेस्टी होता है तो हम आज आज आपको बना के और इसका स्वाथ आपको बताएंगे प्यास भूनते ही वक्त थोड़ा सा इसमें हम नमक डालेंगे इससे क्या होगा कि हमारी प्यास जल्दी तैयार हो जाएगी जल्दी गल जाएगी टाइम कम लगेगा यह देखिए हमने साथ में 3-4 लसन की कली है इसमें ऐसे ही साबूत डालेंगे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा तो देखिए हमारी प्यास तैयार हो चुकी है अब इसमें हम पहले गोश्ट डालेंगे इसको अच्छी तरीके से धूल के साफ कर लिया था हमने पहले और इसमें इस तरीके से अब गोश्ट डालेंगे अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको पांच मिनट तक भूनेंगे इसी तरीके से तो यह देखिए हमने ढहा के दो-तीन मिनट तक इसको भूना है अब इसको थोड़ा सा खोल के भूनेंगे और ये देखिए पानी हलका ये छोड़ने लगा ये अपने ही पानी में पकेगा इसमें additional पानी बाद में जाएगा जतना हमको सालन लगाना रहेगा उस हिसाफ से हम इसमें पानी डालेंगे देखिए बहुत ही शांदार तयार हो रहा है और ये गोस्त चमली के साथ है बेगर चमली के नहीं है चमली के साथ खाने से और भी टेस्ट बढ़ जाता है ये देखिए हम फिर से खोलने लगे हैं और ये देखिए अच्छी तरीके से ये पानी छोड़ चुका है ये देखिए बहुत ही काफी पानी अपना छोड़ चुका है गोस्त और इसको इसी पर अच्छी तरीके से भूनते रहेंगे अब यह देखिए इसको अच्छी तरीके से हमने इसमें पानी डालके और धुल लिया है अब इसको अच्छी तरीके से एक मटो मिक्स करेंगे और इसको बंद करके रख देंगे पकने के लिए करीब 20 से 25 मिनट के लिए है तो यह देखिए हमारा मसाला भुंते भुंते सुप चुका है अब इसमें हम पानी डालके इसका सालन लगा देंगे कि यह देखिए अब हमने इसमें पानी डाल के सालन लगा दिया है अब इस पे धिरे धिरे आज पर यह पकता रहेगा और जो गोष्ट थोड़ा सा बाकी यह वो पूरा बन के तयार हो जाएगा फिर लाश्ट में हम दिखाएंगी तो यह देखिए दोस्तों हमारा गोष्ट बन के तयार हो चुका है काफी रात हो चुकी थी तो हमने यह रात में वीडियो सूट कर रहे हैं तो यह देखिए बहुत ही शांदार बन के तयार हो नयों तो चैनल करें शेयर करें सबस्क्राइब करें थाइंक्यू फॉर वाचिक वाचिक वीडियो